Good morning, dear students. Under the unification of Italy, today we shall continue with the second stage and the third stage. First of all, re-establishment of the old system. जब मैजिनी वापस इटली पहुंचा तो उसके समय में जो पोप राज्य थे वहां पर नवंबर 1848 को विद्रोह प्रारंभ हुआ था और पोप को अपने राज्य को छोड़कर गेटा में शरण लेनी पड़ी थी। लेकिन फ्रांस के जो शासक थे नेपोलियन तृतीय, उसने पोप की अनुशंसा पर हस्तक्षेप किया था और वापस जो रूढ़िवादी व्यवस्था है वो इटली में कायम हुई थी। फर्डिनेंड को सिसिली और नेपल्स के प्रदेश वापस सौंपे गए थे। वेनेशिया ऑस्ट्रिया के अंदर पुनः वापस रखा गया था और जो पापल स्टेट थे वो भी वापस रिस्टोर हो चुके थे। अर्थात एक प्रकार से पुनः जो व्यवस्था थी 1848 से पूर्व उसे वापस कायम किया गया था। नेक्स्ट है efforts of Cavour. Cavour Italy का बहुत महत्वपूर्ण देशभक्त था और वो इंग्लैंड में जो प्रचलित वैधानिक शासन व्यवस्था थी, लीगल मोनार्की थी, उसके आधार पर इटली का यूनिफिकेशन करना चाहता था और वो पिडमोंट के नेतृत्व में इटली के एकीकरण का समर्थक था। उसे पिडमोंट में पहले कृषि और व्यापार मंत्री नियुक्त किया गया था 1850 में। बाद में उसकी सेवाओं को देखते हुए प्रधानमंत्री विक्टर इमैनुअल ने जो है वो नियुक्त किया था। उसने नब्बे हजार लोगों की सेना को खड़ा किया और स्पेशली जो पादरियों के विशेषाधिकार थे उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया और इटली में पिडमोंट में जो है वो एक राष्ट्रीय सभा का भी गठन किया था, जिससे ये साबित होता है कि वह राष्ट्र को एकीकृत करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाना चाहता था। नेक्स्ट है क्रीमिया का युद्ध तथा इटली। क्रीमिया का युद्ध रूस और टर्की के मध्य में अठारह सौ चौवन से छप्पन के मध्य हुआ था, लेकिन इसका जो परोक्ष लाभ है वो इटली को भी हुआ। कई इतिहासकार तो ये मानते हैं कि the formation of Italy was created या came into existence from the mud of the Crimean war, अर्थात क्रीमिया के युद्ध के कीचड़ से ही इटली के एकीकरण की नींव प्रारंभ हुई थी, इटली का एकीकरण प्रारंभ हुआ था। चूंकि रशिया के प्रभाव को रोकने के लिए फ्रांस और इंग्लैंड ने तुर्की के जो सुल्तान थे उसकी सहायता की और काबूर ने इसे अपने लिए एक अप्रत्यक्ष अवसर समझा। उसने पंद्रह हजार सैनिक तुर्की की सहायता के लिए भेजे ताकि इंग्लैंड और फ्रांस की जो सिंपैथी है वो प्राप्त की जा सके। और उसने यह अपने आप ही डिस्क्राइब किया था, the fate of the Italy is associated with France, अर्थात फ्रांस के भाग्य से ही इटली का जो है वो भाग्य बनता है। रशिया की पराजय हुई और पराजय के पश्चात जो पीस सेटलमेंट पेरिस में हुआ था, उस पीस सेटलमेंट में विशेष रूप से हम ये कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंट इटली के यूनिफिकेशन का मार्ग जो है वो प्रारंभ हुआ था 1856 में। काबूर ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इटली के एकीकरण को प्रशस्त किया, इंग्लैंड और फ्रांस की सहानुभूति प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की थी। नेक्स्ट है प्लम्बियर्स का समझौता और लोम्बार्डी का इटली में विलय। 20 जुलाई अठारह सौ अट्ठावन को फ्रांस का जो शासक था नेपोलियन तृतीय, जिसकी सहानुभूति प्राप्त करने में पहले ही काबूर ने सफलता प्राप्त की थी, उन दोनों के मध्य में कोलम्बियर्स नामक स्थान पर एक गुप्त समझौता हुआ, जिसमें यह तय हुआ कि यदि इटली ऑस्ट्रेलिया पर आक्रमण करने का प्रमाण सिद्ध कर दें तो नेपोलियन तृतीय अपनी सेनाएँ भेज करके लोम्बार्डी और वेनेशिया पर आक्रमण कर देगा। दूसरा ये निर्धारित हुआ कि विजय के पश्चात लोम्बार्डी, वेनेशिया, परमा, मेडोना ये पिडमोंट को दिए जाएँगे और सेवॉय तथा जो नीस के प्रदेश है वो फ्रांस को सौंपे जाएँगे। तीसरा ये हुआ कि रोम को पोप के अंतर्गत ही जो है वो कंटिन्यू किया जाएगा, उसमें किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। चौथा ये तय हुआ कि सिसिली जो है वो दो भागों में डिवाइड किया जाएगा, नॉर्दर्न सिसिली और साउदर्न सिसिली। इसके बाद जो इटली के अंदर विभिन्न प्रकार की प्रजातियाँ हैं उनको एक राष्ट्र के रूप में, एक राज्य के रूप में संगठित किया जाएगा। और अंतिम जो शर्त थी वो ये थी कि पिडमोंट और फ्रांस के मध्य में वैवाहिक संबंध स्थापित किए जाएँगे। कावूर ने संधि की शर्तों को इम्प्लीमेंट करने से पूर्व ऑस्ट्रिया को युद्ध के लिए उकसाया और अपनी सेनाएँ जो है वो लोम्बार्डी की सीमाओं के साथ जो है वो वहाँ पर निर्धारित कर दी, डिप्लॉय करनी शुरू कर दी। और नेपोलियन तृतीय ने भी अपनी सेनाएँ भेजनी प्रारंभ कर दी। काबूर ने ऑस्ट्रिया पर आक्रमण करके ऑस्ट्रिया को मेजेंटा तथा सेल फेरिनो नामक स्थान पर जो है वो पराजित किया। लोम्बार्डी को जीता, जीत करके जो है उसे पिडमोंट में सम्मिलित किया गया था, परंतु नेपोलियन तृतीय पर दबाव बनने के कारण जो है वो उसे 11 जुलाई अठारह सौ उनसठ को ऑस्ट्रिया के साथ विलाफ्रैंका की संधि पर हस्ताक्षर करने पड़े। यद्यपि फ्रांस की सेनाओं को वापस बुला लिया गया, लेकिन बाद में जो ज्यूरिख में संधि हस्ताक्षरित हुई उसमें यह व्यवस्था की गई कि पिडमोंट और इसके अंतर्गत जो क्षेत्र हैं जिसको कि पिडमोंट ने विजित किया था लोम्बार्डी, उसे उसी के अंतर्गत रखा जाएगा और जो लोम्बार्डी के अतिरिक्त जो दूसरे क्षेत्र हैं वो ऑस्ट्रिया के अंतर्गत ही रहेंगे। इसलिए विलफ्रैंका की संधि को भी यहाँ एक्सेप्ट किया गया था। यहाँ <clears throat> आप ये देखिए इस मैप में लोम्बार्डी जो है वो ये है, this is the state of Lombardy, यहाँ आप देख सकते हैं ये है लोम्बार्डी। ये जो लोम्बार्डी का क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र है, इसे विजित करके जो है वो इटली में सम्मिलित कर लिया गया था। नेक्स्ट है annexation of the central Italian states. जो इटली के मध्य के राज्य थे उनको किस प्रकार जो है वो एनेक्स किया गया था। जब लोम्बार्डी को पिडमोंट में सम्मिलित किया गया तो मेडोना, परमा और टस्कनी ये राज्य हैं, आप यहाँ देख सकते हैं मैप के अंदर, ये परमा है, ये मेडोना है और ये टस्कनी है। ये जो राज्य थे वहाँ पर भी विद्रोह प्रारंभ हुए थे और वो भी इटली में एकीकरण करना चाहते थे। वहाँ के जो तानाशाही शासक थे उन्हें अपनी गद्दियाँ छोड़ करके भागना पड़ा था। जो इटली के उत्तर में पापल स्टेट्स थे जिसमें कि रोमगना प्रमुख था, उसने भी विद्रोह को ज्वाइन किया था। यद्यपि वहाँ पर जो इससे पहले ज्यूरिख की संधि हुई थी उसे नलीफाई किया गया, उसको समाप्त किया गया, निरस्त किया गया और जितने भी विद्रोही राज्य थे वो पिडमोंट के अधीन जो है वो एकीकृत होना चाहते थे। बाद में काबूर ने वहाँ पर जो है वो जनमत संग्रह किया और जनमत संग्रह करने के पश्चात यद्यपि नीस और जो सेवॉय के प्रांत थे वो इटली फ्रांस को हैंडओवर किए गए थे 1860 में, परंतु जो इससे पूर्व हम ये कह सकते हैं कि वियना के कांग्रेस में जो इटली को एक मेयर ज्योग्राफिकल एक्सप्रेशन कहा गया था, केवल एक भौगोलिक विस्तार कहा गया था, वो अब एक प्रकार का राष्ट्र बनना प्रारंभ हुआ था, ऐसा प्रसिद्ध इतिहासकार हैजन का भी मानना है। अर्थात जो इटालियन स्टेट है, मेडोना है, परमा है, टस्कनी, जो मैंने आपको बताया, ये ये परमा है, ये मेडोना है आपके पास यहाँ पर, ये देखिए, और ये टस्कनी है। ये जो प्रदेश थे इन प्रदेशों को भी जो है वो सम्मिलित कर लिया गया था। अर्थात लोम्बार्डी पहले आ चुका था, अब परमा, मैडोना और टस्कनी ये भी जो है वो इटली के एकीकरण में सम्मिलित हो चुके थे। अब ये एक फॉर्मेशन ऑफ नेशन के रूप में इटली जो है वो गठित हो चुका था।
अब बात करते हैं थर्ड स्टेज में। थर्ड स्टेज में 1860-61 में जो गैरीबाल्डी महत्वपूर्ण राष्ट्रभक्त था, उसके नेतृत्व में जो दक्षिणी राज्य है उनका विलय किया गया था। चूँकि नीस जो कि गैरीबाल्डी का मातृभूमि थी उसे फ्रांस को सौंपा गया था, इसलिए गैरीबाल्डी काबूर से संतुष्ट नहीं था, खुश नहीं था और वो साउदर्न स्टेट को इटली में एनेक्स करके यहाँ पर गैरीबाल्डी द्वारा जो प्रारंभ की गई व्यवस्था थी उससे और भी महत्वपूर्ण विकास इटली का हो सकता था जब इन दक्षिणी राज्यों को भी इटली में सम्मिलित किया जाता पिडमोंट के नेतृत्व में। नेपल्स और सिसिली दो महत्वपूर्ण दक्षिणी राज्य थे जिनमें विद्रोह हुआ था और वहाँ पर जो बुर्बो वंश का शासन था वो 1861 में लगभग समाप्त हो चुका था। फ्रांसिस तृतीय जो कि सिसिली का शासक था उसे अपनी गद्दी त्यागनी पड़ी थी और 1000 सेना सहित गैरीबाल्डी ने आक्रमण किया था जिसे रेड शर्ट आर्मी कहा जाता है। यंग इटली के नेतृत्व में वहाँ पर आक्रमण किया गया और सिसिली को विजित किया गया। प्लेमेरो नामक स्थान पर आक्रमण किया गया और यहाँ पर जो वो इसे डिफीट किया गया। सिसिली को बाद में जो है वो मिलाजो नामक स्थान पर भी इसे पराजित किया गया था। अगस्त 1860 ईस्वी में नेपल्स को भी अनेक्स किया गया और अनेक्स करने के पश्चात इसे विक्टर एमेनुअल जो कि पिडमोंट का शासक था उसके अधीन सौंपा गया था। एक शानदार संसद का गठन किया गया था जिसमें कि रोम और वेनेशिया को छोड़ करके इटली के सभी प्रांत सम्मिलित थे और 18 फरवरी 1861 को इसे आयोजित किया गया था। और उसी संसद में जो इटली का नामकरण हुआ था 17 मार्च 1861 को विक्टर एमेनुअल को वैधानिक शासक घोषित किया गया था। गैरीबाल्डी को अत्यधिक उपाधियां दी गई थी और साथ में उसे उपहार भी दिए गए थे, लेकिन उसने आलू के बीज की एक बोरी उपहार स्वरूप स्वीकार करके अपने प्रदेश प्रीरिया चला गया था। So this is all about this first and second stage. ये जो मैंने आपको कहा ये नेपल्स हैं जिनको कि बाद में, और ये सिसिली हैं, ये साउदर्न स्टेट्स थे जिनको कि गैरीबाल्डी ने अनेक्स करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आज का जो आपका असाइनमेंट्स हैं वो है इटली के एकीकरण के द्वितीय और तृतीय चरण की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। Describe the second and third stage of unification of Italy in brief. So have a good day and have a nice time. Thank you.